Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो के जरिए मैं आपको फिर से याद दिला रहा हूँ कि NEET application form के Phase टू के registration की लास्ट डेट आज है, यानी आज रात 12 बजे से पहले पहले ये आपको फिल कर देना है। जिन स्टूडेंट ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है वो फिल कर दें, क्योंकि NTA ने क्लियरली ये अपने नोटिस में लिख दिया है कि अगर आप ये registration नहीं करते हैं Phase टू का तो आपका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल हो जाएगा। तो ये बिल्कुल क्लियर कर दिया है, इसलिए आपको फिल कर देना है। जिन्होंने फॉर्म फिल कर दिया है वो लॉगिन करके एक बार इंश्योर कर लें कि उनका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। सबमिट होने के बाद इस प्रकार का मैसेज आएगा, you have made the changes in your application form particular successfully, now download the confirmation page. तो समझो आपका सक्सेसफुली हो गया है, इसमें सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। अब जिन स्टूडेंट के फॉर्म फिलिंग के दौरान कुछ मिस्टेक्स हो गई हैं, जैसे किसी के रोल नंबर में मिस्टेक हो गई, किसी के स्कूल एड्रेस में हो गई, किसी के पिन कोड में हो गई, या फिर कि कोई अन्य मिस्टेक हो गई, तो जरा भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। admission के टाइम पर आप एक एफिडेविट दे सकते हैं कि मेरे फॉर्म फिलिंग के दौरान ये मिस्टेक हो गई है, तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आगे admission के टाइम में। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट ये भी कमेंट्स कर रहे हैं कि एक अभी हम ड्रॉप कर रहे हैं तो क्या हमें फॉर्म फिलिंग की आवश्यकता है। तो मैं उन स्टूडेंट को यही बोलूँगा कि जब आपने application form के पैसे डिपॉजिट किए हैं, fees डिपॉजिट की है, तो आपको ये अवश्य करना चाहिए, क्योंकि आप इसको मोबाइल से भी कर सकते हैं, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, तो आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। आप रिजल्ट भी देख सकते हैं कि आपके कि कौन से सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आए, क्या आपकी रैंक आ रही है। तो आपको ये registration करना चाहिए मेरे हिसाब से। तो आप इसको मोबाइल से या लैपटॉप से या कहीं भी कर सकते हैं, सिंपल सी इसमें स्टेप्स हैं। आ, और आप इसमें फिलिंग वगैरह का देखना चाहते हैं, आपने क्या-क्या डिटेल्स फिल की है, तो इसमें आप लेफ्ट साइड में पूरा application form व्यू का और पेमेंट का व्यू का सारा दिया गया है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अभी दोनों फेज का कंफर्मेशन पेज एक ही है, काफ़ी स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं। अगर आपने कंफर्मेशन पेज का फर्स्ट फेज का प्रिंट ले रखा है तो आपको दोबारा से लेने की आवश्यकता नहीं है इसमें। तो इसमें दूसरी चीज़ यह है, पेरेंट्स और गार्जियन की जो डिटेल है, education डिटेल या इनकम डिटेल, तो वो ऑप्शनल है। अगर आप उसको नहीं भी फिल करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, तो आप उसको छोड़ भी सकते हैं। अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट को फॉर्म फिलिंग के दौरान वेबसाइट रनिंग की प्रॉब्लम आ रही है, तो वो ट्राई करते रहें और जहां नेटवर्क ठीक आ रहा है, अच्छा नेटवर्क आ रहा है तो उससे ट्राई करें, हो जाएगा। वेबसाइट प्रॉपरली रन कर रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। तो ये जानकारी थी Phase टू के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।